अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। आज सुबह लक्ष्मी जी कुछ ज़्यादा ही जल्दी उठ गई। रसोई घर में लगातार खटखट की आवाज़ आ रही थी। यह आवाज़ उनके बेटे बहू के कमरे में भी जा रही थी। तभी उनके बेटे विवेक की नींद खुली और अपनी पत्नी प्रीति से बोला, अरे इतनी सुबह सुबह माँ रसोई घर में क्या कर रही है? देखूं तो जरा। ऐसा कहते हुए जैसे ही विवेक उठने लगा तभी प्रीति बोली, अरे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बिना मतलब अपनी नींद हराम कर रहे हो। तुम्हारी माँ अपने पीने के लिए पानी गर्म कर रही होंगी और इस चक्कर में हमारी नींद खराब कर देती हैं। तुम्हें कितनी बार कहा है कि सोने से पहले दरवाज़ा अच्छी तरह बंद कर दिया करो, लेकिन तुम कहाँ मानते हो। सारी नींद खराब कर दी। कोई काम धंधा तो है नहीं इन्हें। घर का काम करते समय तो इन्हें घुटनों में दर्द होता है, लेकिन सुबह सुबह तैयार होकर पार्क में टहलने के लिए निकल जाती हैं। यहाँ हमें नींद आए या ना आए, किसी को क्या फ़र्क पड़ता है। एक तो पूरा दिन घर के कामों में लगी रहती हूँ, ऊपर से चैन की नींद भी नहीं सोने देती। ऐसा करते कहते हुए प्रीति ने सुबह सुबह अपनी सासू माँ को कोसना शुरू कर दिया। तभी विवेक ने कहा, अरे प्रीति, तुम भी जानती हो कि माँ के गठिया की बीमारी के चलते डॉक्टर ने उन्हें टहलने की सलाह दी है, और वैसे भी इतना भी क्या काम नहीं होता जितना तुम बोलती रहती हो। सिर्फ घर का ही तो काम होता है, उसमें से भी साफ सफाई करने के लिए भी काम वाली बाई आती है, और बर्तन और कपड़े धोने के लिए तुमने अलग बाई लगा रखी है। सिर्फ खाना पकाने का काम होता है और उसमें भी माँ तुम्हारी मदद कर देती है। सब्जियाँ छीलने काटने जैसे काम तो उन्हें करने हो नहीं पड़ते। फिर भी न जाने क्यों तुम पूरा दिन काम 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 करती रहती हो, रट लगाई रहती हो। अच्छा, तुम खा पीकर अपने ऑफिस के लिए निकल जाते हो। यहाँ पीछे घर का इतना काम होता है कि करते करते मेरी तो कमर ही टूट जाती है। और माँ जी का तो तुम जानते ही हो, शाम को भी घर पर कहाँ बैठती हैं, सत्संग सुनने मंदिर चली जाती हैं। घर पर तो उनका दिल ही नहीं लगता। अरे घर पर रहना जब उन्हें पसंद ही नहीं है तो उन्हें वृद्ध आश्रम ही भेज दो ना, तुम्हारी माँ को भी चैन मिल जाएगा और मुझे भी। तभी विवेक गुस्से में बोला, प्रीति, आज तो तुमने ये बात कह ही दी, लेकिन आइंदा कभी इस बात को दोहराया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
उस उनके कमरे का दरवाज़ा थोड़ा खुला होने के कारण लक्ष्मी जी के कानों तक सारी आवाज़ जा रही थी। बहू के विचार जानकर उनके दिलों को दुख तो बहुत हुआ, लेकिन उन्होंने कुछ न कहना ही उचित समझा और पार्क चली गई। नाश्ते के बाद लक्ष्मी जी दोपहर की साग सब्जी लेकर काटने बैठ गई। उस समय प्रीति अपने कमरे से तैयार होकर बाहर निकली और बोली, माँ जी, मैं ज़रा अपनी सहेली सोनिया के साथ बाज़ार जा रही हूँ, आने में कुछ देर हो जाएगी। तभी लक्ष्मी जी अपनी बहू से बोली, बहू, मेरा चश्मा टूट गया है, अब विवेक से क्या कहूँ, वो तो सुबह जाता है और रात को घर लौटता है। तुम बाज़ार जा रही हो ना, तो मेरा चश्मा तुम ही बनवा लाना। तभी प्रीति बोली, माँ जी, इस महीने खर्चा बहुत ज़्यादा हो गया है और मुझे भी अपनी सहेली की शादी के लिए शॉपिंग करनी है, इसलिए अभी टूटे चश्मे से ही काम चलाइए। और वैसे भी आपको कौन सा ऑफिस का काम करना होता है जो चश्मे के बिना नहीं कर पाएंगे आप। अगले महीने मैं चश्मा बनवा दूंगी। और लक्ष्मी जी बोली, ठीक है बहू। प्रीति अपना पर्स उठाकर चलती बनी। चश्मे के बिना लक्ष्मी जी बहुत मुश्किल से गुजारा कर रही थी। एक दिन उनका पोता सोनू उनके कमरे में बैठकर खेल रहा था। सोनू पानी मांगा तो लक्ष्मी जी रसोई घर में पानी लेने गई, लेकिन बिना चश्मे के कुछ साफ दिखाई नहीं दे रहा था। अचानक उनका हाथ कांच के गिलास से टकराया और गिलास नीचे गिर गया और टूट गया। जैसे ही प्रीति ने कुछ टूटने की आवाज़ सुनी तो गुस्से से तलमलाती हुई बाहर निकली। फर्श पर देखा तो कांच का गिलास टूटा हुआ पड़ा था। देखते ही आग बबूला हो गई। इतने में प्रीति बोली, भगवान ने दो दो आंखें दी है तो देखकर काम नहीं कर सकती हैं आप? मेरा इतना महंगा इम्पोर्टेंट गिलास तोड़ दिया आपने, मालूम भी है ये मेरी माँ ने दिया था, बिना मतलब इनका नुकसान कर दिया। प्रीति की आवाज़ सुनते ही विवेक बाहर आया। क्या हुआ प्रीति, इतना चिल्ला क्यों रही हो तुम? आखिर हुआ क्या है? देखो ना, तुम्हारी माँ ने मेरा इतना महंगा गिलास तोड़ दिया, जानते हो ये मेरी माँ ने दिए थे। तभी विवेक ने कहा, अरे गलती से टूट गया होगा, इसमें इतना चिल्लाने वाली क्या बात है? बिना बात के बतंगड़ बनाना तो कोई तुमसे सीखे। तभी विवेक ने अपनी माँ की ओर देखा तो बोला, अरे माँ, आप चश्मा क्यों नहीं पहनती? इस कारण ही शायद आपको कुछ नज़र नहीं आया होगा।
बेटा, वो मेरा चश्मा अभी। लक्ष्मी जी बोली, बोल ही रही थी कि प्रीति बोली, भगवान जाने कौन सी दुनिया में गुम रहती हैं तुम्हारी माँ, बिना मतलब मेरा नुकसान कर दिया। बड़बड़ाते हुए प्रीति अपने कमरे में चली गई। इधर लक्ष्मी जी को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उन्होंने ऐसा भी क्या कर दिया था जो उनकी बहू इतना बरस पड़ी। दरअसल प्रीति पर अपनी तथाकथित मॉडर्न सहेलियों का काफ़ी प्रभाव था। उसकी अधिकांश सहेलियां या तो अपने सास ससुर से अलग होकर अपनी अलग गृहस्थी बसा चुकी थी या फिर उन्हें वृद्ध आश्रम भेज दी थी। उनके जिम्मेदारियों से मुक्त होकर स्वतंत्र जीवन बिता रही थी। उनकी देखा देखी ही प्रीति पर भी अपनी सास को आश्रम भेजने का भूत सवार हो चुका था। अक्सर प्रीति फोन पर ही चिपकी रहती, कभी अपनी सहेलियों के साथ अपनी सास की बुराई करती तो कभी माँ के साथ घर का सारा हाल चाल बांटती। एक दिन जब प्रीति अपने घर की सारी बातें अपनी माँ को बता रही थी तो उनकी कुछ बातें लक्ष्मी जी के कानों में पड़ी। थोड़ी देर बाद वो अपनी बहू के पास आई और बोली, बहू, अपने ससुराल की सारी बातें मायके में बताना अच्छी बात नहीं होती। इतना सुनने की देर थी कि प्रीति एकदम भड़क गई और चिल्लाते हुए बोली, माँ जी, आपको इतनी सी भी तमीज़ नहीं है कि छिपकर किसी की बातें सुनना नहीं सुना जाता। अपनी बहू की जासूसी करते हुए आपको बिल्कुल शर्म नहीं आई। प्रीति के इस तरह के व्यवहार से लक्ष्मी जी एकदम सन्न रह गई। लेकिन कहते भी तो क्या करते, बहू तो समझने को तैयार ही नहीं थी और बेटे को वो परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए चुपचाप अपमान का घूंट पीकर सहन कर गई। लेकिन प्रीति चुप रहने वाली नहीं थी। रात को खाना खाने के बाद जैसे ही विवेक कमरे में आया, उसने फिर से वही जिद पकड़ ली, तुम्हारी माँ के रहते हुए तो मेरा जीना ही हराम हो चुका है। प्राइवेसी नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती है। किसी से फ़ोन पर बात तक नहीं कर सकती मैं। छोटी छोटी सी बातों पर लेक्चर सुनाने लगती हैं, चली आती हैं। तुमसे कितनी बार कहा है कि अपनी माँ को वृद्ध आश्रम भेज दो, लेकिन तुम हो कि सुनते ही नहीं। अरे वृद्ध आश्रम इन जैसे बूढ़ों लोगों के लिए ही तो बना है, और फिर तुम्हारी माँ को भी अपनी उम्र के लोग मिल जाएंगे वो तो उनका दिल भी लगा रहेगा। तभी विवेक बोला, प्रीति, बड़े बुजुर्ग अगर कुछ समझाते हैं तो हमारे भले के लिए ही समझाते हैं, लेकिन यह सब बातें तुम्हारे दिमाग से बाहर है। और मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो कि मैं अपनी माँ को कभी वृद्ध आश्रम नहीं भेजूंगा। तुम नहीं जानती कि मेरी माँ ने मेरे लिए कितने त्याग किए हैं और आज जब उन्हें मेरी ज़रूरत है तो मैं उनका ख्याल भी ना रख सकूं।
तो लानत है मेरे जैसे बेटे पर। तभी प्रीति बोली, बस तुम्हें तो अपनी माँ के अलावा इस दुनिया में कोई दिखाई ही नहीं देता। फिर विवेक ने कहा, प्रीति तुम नहीं जानती कितनी मुश्किलों से मेरी माँ ने मुझे पाल पोस कर बड़ा किया है। खुद भूखे रहकर मेरी माँ ने मुझे भरपेट खिलाया है। मैं केवल दस साल का था जब पिताजी की मृत्यु हो गई थी और उनके पश्चात माँ मुझे अकेला छोड़कर कभी नौकरी नहीं की, इसलिए उन्होंने घर से ही टिफ़िन सर्विस शुरू की और शाम को भी जो थोड़ा बहुत समय बचता था उस समय मुझे पढ़ाने के साथ साथ स्कूल के छोटे छोटे बच्चों को भी ट्यूशन देती थी। दिन रात मेहनत करते हुए माँ ने मुझे इस मुकाम तक पहुँचाया है कि मैं आज इज्जत भरी ज़िंदगी जी रहा हूँ। भले ही माँ ने एक पास इतने पैसे नहीं होते थे, लेकिन फिर भी मेरी माँ हर एक डिमांड को पूरा करती थी। कहते कहते ही विवेक की आंखों में आंसू भर आए और बोला, प्रीति मैं सारी दुनिया को छोड़ सकता हूँ, लेकिन अपनी माँ को कभी नहीं। विवेक की बातें सुनकर प्रीति भी उस समय चुप हो गई और उसके बाद कुछ दिनों तक घर में शांति रही। लेकिन जैसे जैसे समय बीतने लगा, प्रीति का वही बर्ताव फिर से शुरू हो गया, जिस कारण विवेक फिर से परेशान रहने लगा कि आखिर वो प्रीति को कैसे समझाए। एक दिन प्रीति ने अपने घर पर सारी सहेलियों को बुलाया और अपनी सासू माँ से कहा, माँ जी आज मेरी कुछ सहेलियाँ घर पर आ रही हैं, आप स्नैक्स बहुत अच्छा बनाती हैं, तो आज आप ही उनके लिए चाय और स्नैक्स बनाना। लक्ष्मी जी की घुटनों में दर्द था, लेकिन फिर भी बहू की बात मानकर दोपहर से ही तैयारियों में जुट गई। उसके हाथ के बने खाने में इतना स्वाद होता था कि बड़े बड़े होटल के शेफ भी उनके आगे फेल हो जाया करते थे। प्रीति की सहेलियों के आने से पहले लक्ष्मी जी लगभग सारे व्यंजन बना चुकी थी। तभी प्रीति अंदर आई और पूछने लगी, माँ जी और कितना समय लगेगा, मेरी सहेलियाँ तो पहुँचती ही होंगी। लक्ष्मी जी बोली, बाकी सारा काम हो चुका है, बस जब तक तुम्हारी सहेलियाँ आएंगी तो मैं चाय बना दूंगी। उसी समय दरवाजे की बेल बजी तो प्रीति ने कहा, माँ जी आप चाय बनानी बनाकर रख दीजिए और जल्दबाजी में चाय पत्ती के साथ चीनी की बजाय नमक का डिब्बा उठाकर अपनी सासू माँ को पकड़ा दी और बोली, आप जल्दी से काम निपटाइए। और ऐसा कहकर प्रीति घर का दरवाज़ा खोलने चली गई।
नज़र कमज़ोर होने और चश्मा ना होने के कारण लक्ष्मी जी को भी नमक और शक्कर में फ़र्क समझ नहीं आया और उन्होंने चाय में नमक डाल दिया। तभी प्रीति अपनी सहेलियों को लेकर अंदर आई और उनके साथ बातें करने लगी। थोड़ी देर बाद बातचीत करने के बाद प्रीति सबके लिए रसोई घर में से तरह तरह के स्नैक्स लेकर आई तो ऐसे दिखा रही थी मानो सारे स्नैक्स उनके ही बनाए हो। सब लोग बड़े मज़े से स्नैक्स खाने लगे और हंसी मजाक और बातचीत का सिलसिला चल पड़ा। थोड़ी ही देर में चाय भी बन चुकी थी तो लक्ष्मी जी गर्मा गर्म चाय लेकर आई और मेहमानों को सर्व करने लगी। उनकी सारी सहेलियां लजीज व्यंजनों का आनंद ले रही थी और खाते हुए उसने एक सहेली बोली, अरे प्रीति, ये स्नैक्स तो तुम तुमने बहुत ही स्वादिष्ट बनाए हैं। तभी दूसरी सहेली बोली, हाँ यार, पकौड़ों का तो कोई जवाब ही नहीं है। इतने स्वादिष्ट पकौड़े तो मैंने आज पहली बार खाए हैं। तभी एक और सहेली ने कहा, लेकिन ये तो बताओ, ये सब बनाना तुम्हें किसने सिखाया? इससे पहले कि लक्ष्मी जी कुछ कहती, प्रीति प्रीति बोली, अरे यार, इंटरनेट पर देखकर मैं सब कुछ सीख गई हूँ। तुम बस स्नैक्स एंजॉय करो और स्नैक्स ही क्यों, तुम अपनी सहेली के हाथ की बनी चाय का भी मज़ा लो और बताओ कैसी बनी है। लेकिन जैसे ही उनकी सहेलियां ने चाय पीनी शुरू की तो सबके मुंह का स्वाद बिगड़ गया। कुछ सहेलियां वॉश बेसिन में कुल्ला करने लगी तो कभी वहीं बाकी सहेलियां उन्होंने अभी तक चाय पीनी शुरू नहीं की थी, उन्होंने चाय वापस रख दी। उनका यह रवैया देखकर प्रीति हैरान रह गई। उसने तुरंत चाय उठाकर थोड़ी सी चखकर देखी तो जोर से चिल्लाई, माँ जी, ये आपने क्या किया? क्या आपको इतना भी नहीं पता कि चाय में नमक नहीं शक्कर डाली जाती है? कम से कम देख तो लिया कीजिए, आपको तो बिल्कुल भी अक्ल नहीं है। तभी प्रीति की सारी सहेलियां कहने लगी, ये ये क्या प्रीति, तुमने तो कहा था कि स्नैक्स और चाय तुमने बनाई है, फिर नमक भी तुमने ही डाला होगा ना? तभी लक्ष्मी जी विनम्र भाव से बहू की सहेलियों को बोली, गलती गलती तो मुझसे हुई है, चाय मैंने ही बनाई थी और ढंग से नज़र न आने के कारण नमक भी मुझसे ही गलती से डल गया, मुझे माफ़ करना बेटा। तभी प्रीति की एक सहेली जो बहुत अच्छे स्वभाव की थी, उठकर लक्ष्मी जी के पास आई और उन्हें गले लगाते हुए बोली, नहीं आंटी जी, आप हमसे बड़ी हैं तो प्लीज़ माफ़ी मत मांगिए, छोटी मोटी गलतियां हो जाती है। उसके बाद प्रीति ने उन्हें कुछ ना कहना ही उचित समझा।
जब उनकी सारी सहेलियाँ अपने घर चली गई तो प्रीति ने तो जैसे घर में तूफान ही खड़ा कर दिया और लक्ष्मी जी से बोली, मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि आप मुझे चैन से जीने क्यों नहीं देती। आखिर आप चाहती क्या हैं? अपनी सहेलियों के लिए मैंने थोड़ा सा काम करने को क्या कह दिया, आपने तो पूरे नमक का डिब्बा ही चाय में उझेल दिया। अगर कुछ नहीं बनाना था तो बोल दिया होता, लेकिन इस तरह मेरी बेइज्जती करना क्या ज़रूरत था। तभी लक्ष्मी जी बोली, बहू मैंने तो अपनी तरफ से सब कुछ अच्छा ही बनाया था और जब चाय बनाने लगी तो नमक का डिब्बा भी तुमने ही मेरे हाथ में दिया था, यह कहकर कि मेरी सहेलियाँ आ रही है और जल्दी से चाय बना दो। अब यदि मुझे वो नमक चाय में डाल दिया तो इसमें मेरा क्या कसूर था। अभी यह सब बातें चल ही रही थी कि विवेक भी घर आ गया और प्रीति को गुस्से में देखकर उसके कारण जानना चाहा तो प्रीति ने चिल्ला चिल्ला कर उसे सारी बात बताई। तो विवेक बोला, प्रीति थोड़ा ध्यान तो तुम्हें भी करना चाहिए था कि माँ की अब उम्र हो चली है तो कम से कम काम में उनका हाथ बटा देती। और माँ आप चश्मा क्यों नहीं पहनती हैं? जब भी आप चश्मा नहीं लगाती हैं तो कुछ ना कुछ उल्टा ही हो जाता है। मुझे बताइए अपनी अपने चश्मा कहाँ रखा है, मैं अभी लेकर आता हूँ। तभी लक्ष्मी जी बोली, बेटा दरअसल बात यह है कि मेरा चश्मा कुछ समय से टूटा हुआ है, जिस कारण मैं ढंग से देख नहीं पाती और मुझसे कोई ना कोई गलती हो जाती है। तो विवेक बोला, आप भी कमाल करती हैं माँ, आपका चश्मा टूट गया है तो आपने मुझे बताया क्यों नहीं? फिर लक्ष्मी जी ने कहा, बेटा मैं तो बहू को कहा था, लेकिन बहू ने यह कहकर बात टाल दी कि इस बार खर्चा बहुत हो गया है तो वो पैसे नहीं बचे, अगले महीने वो मेरा चश्मा बनवा कर ले आएंगी। यह बात सुनकर विवेक ने प्रीति की ओर प्रश्नवाचक निगाह से देखा तो प्रीति अपना बचाव करते हुए बोली, हाँ तो क्या हुआ, आखिर हूँ तो इंसान ही, भूल गई मैं। माँ जी, माँ जी का चश्मा बनवाना। फिर विनय ने कहा, प्रीति जैसे तुम इंसान होकर गलती कर सकती हो, वैसे मेरी माँ भी इंसान है और छोटी सी गलती पर तुम उन पर ऐसे चिल्लाने लगती हो जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो। तुम्हारे रोज़ रोज़ के इस व्यवहार से मैं मैं तो परेशान हो चुका हूँ। विवेक की इतनी बात सुनकर प्रीति का गुस्सा सातवें आसमान तक पहुँच गया और जोर से चिल्लाते हुए बोली, तुम्हें तो सिर्फ अपनी माँ ही नज़र आती है, तुम्हारी ज़िंदगी में मेरे होने ना होने से तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर ऐसी बात है तो ठीक है, मैं अपने मायके ही चली जाती हूँ।
आज के बाद मेरा तुमसे और तुम्हारे इस घर से कोई लेना देना नहीं है। ऐसा कहते हुए प्रीति गुस्से से पैर पटकती हुई अपने कमरे में गई और बैग निकालकर अपने और अपने बेटे के कपड़े पैक करने लगी। फिर लक्ष्मी जी उनके पास आई और हाथ जोड़कर उसे विनती करने लगी, बहू मेरे कारण तुम दोनों अपनी गृहस्थी क्यों खराब करते हो? यदि तुम्हें मेरी उपस्थिति पसंद नहीं है तो मैं ही वृद्ध आश्रम में चली जाती हूँ। तभी विवेक वहाँ आया और बोला, नहीं माँ, आपको हाथ जोड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है और आप इस घर से कहीं नहीं जाएंगी। यदि प्रीति को आपके साथ रहना पसंद नहीं है तो वो यहाँ से जा सकती है, लेकिन मैं आपका साथ कभी नहीं छोड़ूंगा और अब इस रोज़ रोज़ के झगड़े से तो मैं भी परेशान हो चुका हूँ। प्रीति ने अपना सामान पैक किया और जैसे ही जाने लगी तो विवेक से बोली, अगर तुम चाहते हो कि हमारी गृहस्थी फिर से बसे तो अपनी माँ को वृद्ध आश्रम में छोड़ देना, मैं वापस आ जाऊंगी, नहीं तो मैं यहाँ कभी लौटकर नहीं आऊँगी। ऐसा कहकर प्रीति अपने मायके चली गई। लेकिन विवेक ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि अब वह इस समस्या का हल जानता था। आज घर में जो कुछ भी हुआ वह सब देखकर लक्ष्मी जी बहुत बहुत ज़्यादा चिंता में पड़ गई। फिर विवेक के पास आकर बोली, बेटा तुम कोई ऐसा कदम मत उठाना जिससे समस्या और बढ़ जाए। मेरे कारण तुम्हारी गृहस्थी खराब हो यह मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती, इसलिए मैं कल ही वृद्ध आश्रम चली जाऊंगी। फिर तो तुम बहू को घर वापस ले आना। फिर विवेक बोला, नहीं माँ, गृहस्थी किसी एक इंसान के भरोसे नहीं चलती, इसमें दो लोगों का बराबर का योगदान होता है। लेकिन यहाँ तुम्हारी बहू किसी भी तरह का योगदान देना नहीं चाहती। अब उसे कौन समझाए, उसकी भाषा में ही समझाना पड़ेगा। ऐसा सोचते हुए उन्हें उसने कभी फ़ोन लगाया ही नहीं। उधर प्रीति जब ससुराल से झगड़ा करके अपने मायके आ गई तो उसके माँ बाप को उनकी चिंता सताने लगी, परंतु किसी ने उसे कुछ भी नहीं कहा। दो दिन उनकी भाभी ने भी उनकी खूब खातिरदारी की, मगर तीसरे दिन जब प्रीति अपने माता पिता के साथ बैठी हुई थी तो उनकी भाभी ने खाना लगाया। खाने के प्लेट देखते ही प्रीति के पिता उनकी भाभी से बोली, बहू सब्जी में तेल बहुत ज़्यादा है, तुम्हें तो मालूम है कि मैं ब्लड प्रेशर का मरीज़ हूँ, इसलिए तेल थोड़ा कम डाला करो। तभी उनकी भाभी गुस्से से बोली, पिताजी ये तो आपका रोज़ का काम है, कभी आपको सब्जी में तेल ज़्यादा लगता है, कभी चाय में शक्कर, और तो और कभी सूखी रोटी का रोना रोने लगते हैं। मैं तो परेशान हो गई हूँ इस रोज़ रोज़ की किटकिट से। सारा दिन काम में लगी रहूँ, ऊपर से आप लोगों की ये टोका टोकी। और फिर प्रीति की ओर देखते हुए बोली, आए दिन घर में कोई ना कोई मेहमान आ जाते हैं, वो अलग। ना तो मुझे यहाँ प्राइवेसी मिल पाती है और ना ही मैं अपने हिसाब से जी पाती हूँ। अब मुझसे नहीं होती आप सब लोगों की खातिरदारी, मेरी अपनी भी कोई ज़िंदगी है। अब मुझे आप लोगों से अलग रहना है। प्रीति की भाभी की ऐसी बातें सुनकर हैरान रह गई। फिर बोली, भाभी जरा सी तो बात है, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं? तब उनकी भाभी बोली, दीदी आपके बीच में बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये हमारे परिवार का मामला है, आप अपना घर देखिए। आप इस घर की मेहमान हैं तो मेहमान ही बनकर रहिए। फिर प्रीति गुस्से से बोली, भाभी आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे मेहमान कहने की? इस घर की बेटी हूँ मैं, मेरा भी इस घर पर पूरा हक है। दीदी आपका घर तो वो है जिसे आप छोड़कर यहाँ आकर बैठ गई हैं। अपनी भाभी को ऐसे बोलते देख प्रीति को उसे देखती रह गई। उसे अपनी भाभी का यह व्यवहार बहुत बुरा लगा। फिर थोड़ा संयम रखकर प्रीति बोली, भाभी लेकिन पापा ने ऐसा भी क्या कह दिया था जो आप इतना चिढ़ गई हैं और अब अलग रहने की बात कर रही हैं? मुझे तो हैरानी हो रही है, आप तो कभी ऐसी नहीं करती थी। आप तो हमेशा हंसते हुए सारे काम का काज कर लेती थी और माँ बाबूजी दोनों खूब इज्जत देती थी, लेकिन अब ऐसा क्या हो गया है कि आप पिता समान अपने ससुर के साथ इतना बुरा व्यवहार कर रही हैं? तभी प्रीति की भाभी बोली, क्यों, इसमें हैरानी वाली क्या बात है? आजकल तो कोई लड़की अपनी सास ससुर के साथ रहना ही नहीं चाहती। तभी सभी लड़कियां अपना अलग परिवार बसाना चाहती हैं। उन्हें अपना पति तो पसंद है, लेकिन उनके माता पिता की सेवा करना नहीं चाहती। ज़्यादा दूर क्यों जाना, आप अपने ससुराल में ही देख लीजिए ना। आपकी सास दिन भर आपके साथ घर के कामों को अपना हाथ बटाती है, लेकिन फिर भी अपनी सास की उपस्थिति आपको अपने घर में इतनी खटकती है कि अपनी सास को वृद्धाश्रम भेजने की जिद कर लेकर मायके आकर बैठ गई। फिर आप ये सब बातें मुझसे कैसे कर सकती हैं? अपनी भाभी की ये बातें सुनकर प्रीति की आंखों से आंसू छलक पड़े और अपनी माँ की ओर देखने लगी। तभी उनकी माँ ने उसे एक जोरदार तमाचा उनके गाल पर जड़ दिया। अपनी माँ का ऐसा व्यवहार देखकर प्रीति हैरान रह गई और बोली, माँ आप लोगों के साथ भाभी इतना बुरा व्यवहार कर रही है और थप्पड़ आप मुझे लगा रही हैं। तभी उनकी माँ गुस्से से बोली, बेशर्म लड़की, जब तुम अपनी सास पर चिल्लाती हो, उन्हें इतनी बातें सुनाती हो, यहाँ तक कि उन्हें अलग रहने की जिद में उन्हें वृद्ध आश्रम भेजकर भेजने पर अड़ी हुई हो, तब तुम्हारे ये विचार कहाँ जाते हैं? जिस इंसान के पैसों से तुम ऐश करती हो, उसी को जन्म देने वाली माँ को डांटती फटकारती हो, उनकी बेइज्जती करती हो, तब तुम्हें इस बात का कोई एहसास नहीं होता कि सास माँ समान होती है। तब तुम अपने आप को बिल्कुल सही समझती हो, लेकिन जब वही व्यवहार तुम्हारी भाभी ने हमारे साथ किया तो तुम्हें अपनी भाभी गलत लगने लगी। अपने माँ बाप के साथ ऐसा व्यवहार होते देखकर तुम्हें कितना दुख हो रहा है। इतनी बात सुनते ही प्रीति की नज़र शर्म से झुक गई। बेटी, मैंने तुम्हें कितना समझाया समझाया करती थी कि अपने ससुराल की बातें ससुराल तक ही सीमित रख, अपने मायके में कोई बात बताने की ज़रूरत नहीं है। हमारी परवरिश तो ऐसी नहीं थी, मैंने कभी तुम्हें कोई गलत सलाह नहीं दी थी, लेकिन आज जब तुम तूने जो हरकत की है उसके कारण हमारी परवरिश पर भी सवाल उठेंगे। तेरे ससुराल वाले तो यही सोचेंगे कि तेरी तेरी माँ ने ही तुझे सिखाया होगा, तेरी सास को वृद्ध आश्रम भेजने की सलाह दी होगी, गलत बातें सिखाई होगी। क्या आज से पहले तूने अपनी भाभी को इस तरह हम लोगों से बात करते देखा है? अरे नहीं, वह तो कभी ऊंची आवाज़ में बात तक नहीं करती, लेकिन तुम्हारी देखा देखी तुम्हारी भाभी पर भी गलत प्रभाव पड़ रहा है। अपनी माँ की बातें सुनकर प्रीति को एहसास हुआ कि वह कितनी बड़ी गलती कर बैठी है। बहुत देर वह सोच विचार में बैठी रही। रात हो चुकी थी, लेकिन उसे नींद नहीं आ रही थी। अगले दिन सुबह होते ही प्रीति ने अपना सामान पैक कर लिया और अपने ससुराल वापस लौट आई। जैसे ही प्रीति अपने ससुराल वापस लौटी तो लक्ष्मी जी उसे अपने सामने देखकर हैरान रह गई। इससे पहले कि वो कुछ बोली बोल पाती, प्रीति उनके पैरों में गिर गई और बोली, माँ जी मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी आंखों पर स्वार्थ की पट्टी पड़ गई थी, जिस कारण मैं आप आपके साथ इतना बुरा व्यवहार कर बैठी। अपनी बहू को इस तरह माफ़ी मांगते देख लक्ष्मी जी ने उसे उठाकर अपने गले से लगा लिया। लेकिन लक्ष्मी जी यह बात समझ नहीं पा रही थी कि आखिर दो दिन में ऐसा क्या हो गया जो प्रीति उल्टे पांव वापस आ गई और रोते हुए उसने माफ़ी मांगने लगी। विवेक जो ऑफिस जाने के लिए अपने कमरे में तैयार हो रहा था, प्रीति की आवाज़ सुनकर बाहर निकला। सास बहू को इस तरह गले लगते देख उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई।
तैयार होकर घर से बाहर निकला तो सबसे पहले उसने अपनी सासू माँ को फ़ोन लगाया और उनकी मदद के लिए उन्हें शुक्रिया अदा करते हुए बोला, माँ जी धन्यवाद, आप धन्य हैं। अगर सभी माँ बाप अपने बच्चों की गलती हरकतों पर उनके साथ ना देते हुए उन्हें इसी तरह सही रास्ते पर लाए तो कोई घर परिवार कभी नहीं उजड़ेगा। कहते कहते विवेक की आंखों में आंसू आ गए। दरअसल हुआ यूं था कि जिस दिन प्रीति विवेक से झगड़ा करके अपने मायके गई थी, उसी दिन विवेक ने अपनी सासू माँ को फ़ोन करके सारा किस्सा बयान कर दिया था और इस मामले में उसने मदद मांगी थी। प्रीति की माँ अपने दामाद और समधन को खूब अच्छी तरह से जानती थी, इसलिए आज जो कुछ भी प्रीति के मायके में हुआ वो सब प्रीति के माता पिता और भाभी का सोचा समझा नाटक था, ताकि वह प्रीति को सही रास्ते पर ला सके। आज प्रीति बहुत खुशी से अपने घर का सारा काम कर रही थी और लक्ष्मी जी के साथ खून खूब हंस बोल रही थी, बतिया रही थी। जब विवेक घर लौटा तो चीखने चिल्लाने की आवाज़ों के स्थान पर हंसी ठिठोली की आवाज़ें पूरे घर में गूंज रही थी। ये नज़ारा देखकर विवेक सोचने लगा, प्रीति की माँ की तरह यदि सभी माता पिता समझदारी से काम ले तो बहुत से घर उजड़ने से बच जाए। तो दोस्तों, यह थी आज की एक prernadayak story. आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नई स्टोरी के साथ। हर हर महादेव।